Hello guys, welcome to my YouTube channel Mathetry. आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर। गाइस, हम class 10th का मैथ कर रहे हैं। आज हम इसके exercise 6.5 का क्वेश्चन नंबर 13 करेंगे। ओके, तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर 13 में क्या बता रखा है, देन हम उसका सॉल्यूशन करते हैं। D and E are points on the side C A and C B respectively of a triangle A B C. कोई भी एक triangle बता दी क्या, ए बी सी। ठीक है, तो हम सबसे पहले triangle ही बना लेते हैं। ये कोई triangle ले ली हमने ए बी सी, उसके आगे भी कोई कंडीशन दे रखी है वो देखते हैं। राइट एंगल एट सी, मतलब राइट एंगल बता दिया सी पे, तो अब सी को यहाँ पे ले लेते हैं, ए यहाँ पे ले लेते हैं और बी यहाँ पे ले लेते हैं। D and E are points on the side C A. C D जो पॉइंट है वो है सी ए साइड पे, ठीक है, और ई जो पॉइंट है वो है side E points on the side C B. E points है यहाँ पे, ठीक है। तो अभी आगे हमें प्रूव क्या करना है, ए ई का स्क्वायर, मतलब ए ई का स्क्वायर, तो ए को ई से मिला देते हैं, ए ई का square is plus B D का स्क्वायर, ये वाली चीज़, ठीक है। हमें ये दो कंस्ट्रक्शन करनी पड़ेगी, ए ई का स्क्वायर और बी डी का स्क्वायर। ओके, अभी हम देखो गिवन क्या क्या है, गिवन में लिख देंगे A B C is a right triangle, right angle at C, D point on A C, E point on B C, ये हम लिख लेंगे। ओके, अभी हम क्या करते हैं, इसमें प्रूफ इसका क्या हमसे पूछ क्या रखा है, तो टू शो, क्या शो करना है हमें, ए ई का स्क्वायर, ए ई का स्क्वायर प्लस बी डी का square is equals to A B square, A B square plus D E square, ये चीज हमें बतानी है। तो अभी हम इसका प्रूफ करते हैं। देखो सबसे पहले हम ये चेक करते हैं ए ई स्क्वायर और B D square, A E square और B D square. A E square मिल सकता है हमें इस वाले triangle से और बी डी स्क्वायर मिल सकता है इस वाले triangle से, और जहाँ पे भी ये स्क्वायर आ जाए ना तो हम समझ जाएंगे कि Pythagoras theorem अप्लाई होगी। स्क्वायर कहीं पे भी आ जाए प्रूफ में पूछ ले तो वहाँ पे 100% Pythagoras theorem का ही यूज होगा। ओके, तो अभी हम यहाँ पे Pythagoras theorem अप्लाई करेंगे। देखो ये है परपेंडिकुलर, ये सॉरी ये है राइट एंगल, इसके सामने जो साइड होती है वो होती है हाइपोटेनस, तो हाइपोटेनस का square is equals to other two side के स्क्वायर का सम, ठीक है। तो देखो पहले in triangle A E C, A E C इसमें क्या हो जाएगा, हाइपोटेनस क्या है ए ई का square is equals to A C का स्क्वायर यहाँ से ये क्या हो जाएगा, ए सी का स्क्वायर प्लस सी ई का स्क्वायर, ये हो गया। अभी क्या करेंगे, हमें बी डी और चाहिए, तो अभी इस वाले triangle में इन triangle बी डी सी, इसमें क्या हो जाएगा, बी डी का स्क्वायर, इसको इक्वेशन नंबर फर्स्ट ले लेते हैं, बी डी का स्क्वायर इज इक्वल्स टू ये क्या हो जाएगा, डी सी का स्क्वायर और प्लस बी सी का स्क्वायर, यहाँ से ये आ गया। अभी हम क्या करेंगे, देखो हमें क्या चाहिए, A square plus B D square चाहिए, तो इन दोनों को ऐड करेंगे तभी आएगा ये। तो अभी इसके आगे हम क्या करेंगे, ये इक्वेशन नंबर टू, हम जो प्रूफ दे रखा है ना, जो हमें से पूछ रखा है कि शो क्या करना है, जो प्रूव क्या करना है, उसके बेसिस पे हम ये क्वेश्चन निकाल लेंगे। तो adding equation first and second we get क्या हो जाएगा, ए ई का स्क्वायर प्लस बी डी का स्क्वायर, ये लेफ्ट साइड को जोड़ दिया हमने। आगे क्या हो जाएगा, ए सी का स्क्वायर प्लस सी ई का स्क्वायर प्लस डी सी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, ठीक है। तो अभी देखो ए सी का स्क्वायर, ए सी स्क्वायर, पूरा ए सी का स्क्वायर प्लस इसमें और क्या बन सकता है, ए सी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। हाँ देखो ए सी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर का बन रहा है सी ई का स्क्वायर प्लस डी सी का। हमें ये देखना है कि देखो ए बी स्क्वायर कैसे मिल सकता है, हमें ए बी स्क्वायर मिल सकता है इस पूरी triangle से। तो इस पूरी triangle पे हम अगर Pythagoras थ्योरम अप्लाई करेंगे तो ये हमारा क्या है, ये है राइट एंगल, ठीक है। इसके सामने का क्या होता है, हाइपोटेनस। तो ए बी का स्क्वायर हमें A B square is equals to क्या हो जाएगा, ए सी का स्क्वायर माइनस सी बी का स्क्वायर, सॉरी प्लस सी बी का स्क्वायर या बी सी का स्क्वायर। तो यहाँ पे देखो ये ए सी का स्क्वायर, ए सी का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, इसको हम इकट्ठा लिख लेते हैं। अभी ये वाली triangle है, इसमें क्या हो जाएगा, सी ई का स्क्वायर प्लस डी सी का स्क्वायर। तो यहाँ से ये क्या हो जाएगा, हमें ये वाली भी कनेक्ट करनी पड़ेगी क्योंकि हमें डी ई भी चाहिए, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, सी ई का स्क्वायर प्लस डी सी का स्क्वायर। तो अभी देखो A E square as it is, B D square as it is, A C का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर क्या हो जाएगा, ए बी का स्क्वायर, ठीक है। आगे सी ए का स्क्वायर प्लस डी सी का स्क्वायर, ये पूरा क्या हो जाएगा, ये वाली triangle में Pythagoras थ्योरम अप्लाई होगी, ये क्या हो जाएगा, डी ई का स्क्वायर, ठीक है। तो हमें क्या शो करना था, हमें यही चीज़ शो करनी थी। तो hence Proved. Okay, देखो एक बार मैं फिर से बताती हूँ आपको। हमें सबसे पहले ये देखना, हमें ए स्क्वायर चाहिए और बी डी स्क्वायर चाहिए। तो ए स्क्वायर हमें मिल सकता है इस वाली triangle से और बी डी स्क्वायर मिल सकता है हमें इस वाले triangle से। तो ठीक है, हम क्या करेंगे, ये वाली triangle लेके इसमें Pythagoras थ्योरम का अप्लाई करेंगे और इस वाली triangle में Pythagoras थ्योरम का अप्लाई करना कुछ भी मुश्किल नहीं है। सिर्फ हमें ये देखना है कि राइट एंगल कौन से पे है। राइट एंगल जहाँ पे है उसके सामने जो साइड होगी ना, जस्ट सामने, वो उसका हाइपोटेनस हो जाएगी। उसको जो उसका स्क्वायर करके और इच इक्वल्स टू जो अदर टू साइड बच गई ना उनके स्क्वायर का सम कर देंगे। ठीक है, चाहे ए सी को पहले लो चाहे सी ई को पहले लो। ये इस वाले triangle में हमने इस वाले उसका Pythagoras थ्योरम का यूज कर दिया। अभी इन triangle बी डी सी में भी क्या हो जाएगा, वही अप्लाई कर देंगे। अभी इन दोनों को ऐड करके हमें ये साइड तो मिल गई, अभी हमें ये जो चार आई है ना इनसे हमें ए बी स्क्वायर और डी ई स्क्वायर चाहिए। तो अभी देखो ए सी स्क्वायर दे रखा है और बी सी स्क्वायर दे रखा है, A C square plus B C square, तो यहाँ से ये क्या आ जाएगा, ए बी स्क्वायर आ जाएगा, और सी ई स्क्वायर और सी डी सी स्क्वायर, तो यहाँ से क्या आ जाएगा, ये डी ई स्क्वायर आ जाएगा। तो ये हम प्रूव कर देंगे। ओके, अभी इसका नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 14। तो क्वेश्चन नंबर 14 में देखो क्या बता रखा है, the perpendicular from A on the side B C of a triangle A B C intersect B C at D such that D B is equals to three C D. See figure. देखो हमें इसमें एक figure गिवन है, हम figure बना लेते हैं पहले। ये triangle, ठीक है, ये ए बी सी और ये डी है, ठीक है, ये इसने बता दिया ऐसे, ये ऐसे गिवन है। क्या बता रखा हमें, the perpendicular from A on the side B C, ठीक है, ये हमने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ कर दिया, ठीक है। Triangle A B C intersect B C at D, जो बी सी वो डी को डी इंटरसेक्ट कर रहा है कहाँ पे, डी पे, ठीक है। सच दैट हमें क्या गिवन है, गिवन है D B is equals to three C D, ये चीज़ हमें गिवन है, ठीक है। और हमें प्रूव क्या करना है, प्रूव करना है टू ए बी का स्क्वायर, टू ए बी का square is equals to two A C का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर, ठीक है। हमें ये चीज़ प्रूव करनी है। तो अभी देखो हम करते हैं इसका प्रूफ।
इसका प्रूफ भी हम क्या, हमसे जो पूछ रखा है ना प्रूफ क्या करना है उसको लेके चलेंगे। तो ए बी देखो हमें कौन से वाली triangle से मिल सकता है, ए डी बी triangle से मिल सकता है। तो हम सबसे पहले यही देखते हैं कि फर्स्ट स्टेप क्या हमारा A B square, A B square निकालना है हमें, ठीक है। तो स्क्वायर आ गया तो Pythagoras थ्योरम अप्लाई होगी। तो in triangle A D B क्या हो जाएगा, ये परपेंडिकुलर, ये इसका मतलब राइट एंगल है तो इसके सामने हाइपोटेनस हो जाएगी, तो ये क्या हो जाएगा, ए बी का square is equals to A D का स्क्वायर प्लस क्या हो जाएगा आगे, ए डी का स्क्वायर प्लस डी बी का स्क्वायर। ये इक्वेशन नंबर फर्स्ट हो गई, ठीक है। अभी सेकंड हमें क्या चाहिए, ए सी चाहिए, तो ए सी मिल सकता है हमें इस triangle से, अगर ये 90 डिग्री का है तो ये भी 90 डिग्री का होगा। तो अभी क्या करेंगे, in triangle A D C उसमें क्या हो जाएगा, ए सी का स्क्वायर इज इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, ए डी का स्क्वायर प्लस सी डी का स्क्वायर। अभी देखो इस इक्वेशन को अगर हम ऐड करेंगे तो ए बी का square is equal plus A C का स्क्वायर आएगा, लेकिन हमें ए सी स्क्वायर उस साइड चाहिए। तो इससे क्या हो सकता है, अगर हम देखो A B square plus A C square कर लेंगे, आगे फिर ले जाके हम ए सी स्क्वायर को उस साइड लेके जाएंगे तो ए सी स्क्वायर माइनस में हो जाएगा, तो इसीलिए हम पहले इसको माइनस कर लेते हैं, ठीक है। तो सब्ट्रैक्शन इक्वेशन वन फ्रॉम टू, ठीक है। तो इस इक्वेशन को इसमें से घटा देते हैं, तो ए बी का स्क्वायर, ए बी का स्क्वायर माइनस ए सी का स्क्वायर, और कुछ है ना पता है ए डी स्क्वायर हमें चाहिए नहीं इसमें, तो इससे ए डी स्क्वायर भी खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, ए डी का स्क्वायर प्लस डी बी का स्क्वायर माइनस ए डी का स्क्वायर माइनस सी डी का स्क्वायर। तो यहाँ से ए डी स्क्वायर से ए डी स्क्वायर हमारी एक टर्म कैंसिल हो गई। तो इसीलिए हमें ये थोड़ा सा यहाँ पे दिमाग लगाना पड़ेगा कि यहाँ पे हम ऐड नहीं करेंगे इन दोनों इक्वेशन को, इन दोनों इक्वेशन को घटाएंगे, क्योंकि हमें यहाँ से एक तो हमारी टर्म कैंसिल हो रही जो हमें ज़रूरत ही नहीं है वो कट रही है, और एक है ना A B square minus A C square आ रहा है, तो यहाँ से हम ईजिली इसको इस साइड उठा के लेके जाएंगे तो ये हमारा प्लस में आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से ये हो गया A B square minus A C square is equals to D B square minus C D square, ये हो गया, ठीक है। तो अभी यहाँ से देखो हमें पता है डी बी कितना है, थ्री सी डी, तो यहाँ से डी बी की जगह हम थ्री सी डी पुट कर देंगे तो हमारा डी बी भी ख़त्म हो जाएगा। हमें क्या है, हमें सिर्फ एक बार इसमें जो जो कर सकते हैं ना वो चेंज करेंगे। डी बी की जगह थ्री सी डी, तो ये क्या आ जाएगा, थ्री सी डी का स्क्वायर पूरे का होगा तो ये नाइन हो जाएगा। थ्री सी डी जैसे three C D, इसका पूरे का स्क्वायर करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, नाइन सी डी स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, माइनस सी डी स्क्वायर लिख देंगे क्योंकि D B is equals to three C D, ये चीज़ हमें गिवन है, ठीक है। तो यहाँ से A B square minus A C square, ये कितना आ गया, नाइन में से वन गया eight, eight C D square, ये इतना आ गया। अभी इस इक्वेशन को हम इक्वेशन नंबर थर्ड मान लेते हैं। अभी हम देखो क्या कर सकते हैं, हमें ए बी है, ए सी है, एक ए बी और चाहिए, एक बी सी और चाहिए, हमें बी सी चाहिए, तो बी सी कहाँ से निकल सकता है, यहाँ से निकल सकता है। तो देखो C D plus D B क्या होता है, पूरा बी सी। तो हम क्या करेंगे, C D plus D B is equals to B C, हमें बी सी चाहिए, तो अभी हम यहाँ से ये ले लेंगे। तो देखो सी डी, डी बी की वैल्यू क्या है, थ्री सी डी, तो ये आ गया बी सी, ठीक है। अभी हम क्या करेंगे, C D, C D plus three C D, ये क्या हो गया, four C D is equals to B C. तो यहाँ से सी डी की वैल्यू कितनी आ गई, सी डी की वैल्यू आ जाएगी, देखो यहाँ से सी डी की वैल्यू आ जाएगी one by four B C, ठीक है। अभी सी डी की वैल्यू आ गई one by four B C, हमें क्या चाहिए था, सी, अभी ये जो वैल्यू आई है ना सी डी की वैल्यू, ये हम इस इक्वेशन नंबर थर्ड में पुट कर देंगे। हाँ।